क्या आपकी कुंडली में कालसर्प दोष है? क्या आपको भी सपने में सांप दिखाई देते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस सावन के महीने में 21 अगस्त को Naag Panchami आ रही है, जिसका हमारे धर्म और शास्त्रों में बड़ा महत्व है। और कहा जाता है कि Naag Panchami के दिन विधि विधान से पूजा करने से काल सर्प दोष से मुक्ति मिल जाती है, क्योंकि काल सर्प दोष कोई मामूली दोष नहीं है। हालांकि ज्योतिष की जो सबसे पुरानी किताब है, जो बृहत ज्योतिष होरा शास्त्र, उसमें काल सर्प दोष का कोई वर्णन नहीं मिलता। लेकिन उसके बाद कई सारे लोगों ने अनुभव में ये पाया कि अगर किसी जातक की कुंडली में कालसर्प दोष होता है तो उसको तरह तरह की समस्याएं जीवन में उठानी पड़ती हैं, और ये समस्याएं एक दो नहीं, एक के बाद एक के बाद एक उसकी लाइफ में आती जाती रहती हैं। जैसे कि उसकी शुरुआत में पढ़ाई अच्छी नहीं हो पाएगी, फिर उसकी अच्छी जॉब नहीं हो पाएगी, जॉब लगेगी तो स्टेबल नहीं रह पाएगी, फिर उसकी शादी में डिले हो जाएगा, शादी के बाद अगर वो फीमेल है तो उसकी प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम आएगी, उसके बाद और तरह तरह की समस्याएं, यानी कि काल सर्प दोष एक तरह का बंधन है, ये बांध के रख देता है इंसान के पूरे जीवन को और साथ ही साथ इंसान के भाग्य को। काल सर्प दोष पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया कि कब काल सर्प दोष आपके लिए राजयोग भी बन जाता है, वो आई बटन में लिंक दे रहा हूं और डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूं। तो आप में से जिनकी कुंडली में काल सर्प दोष है, जिनको ये बात पता है कि उनके पास काल सर्प दोष है, वो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। जिनको नहीं पता कि काल सर्प दोष होता क्या है, तो आपको अपनी स्क्रीन पे कई तरह के कुंडली चार्ट दिख रहे हैं। इसमें अगर आप एक बात ध्यान से देखोगे तो आपको दिखाएगा कि राहु और केतु के बीच में बाकी के सारे सातों ग्रह आके फंस जाते हैं। इसी बंधन को कालसर्प दोष कहते हैं। और ये किसी भी कुंडली में 12 तरह के बन सकते हैं, जो कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। और इन 12 तरह के कालसर्प दोषों को 12 सांपों के नाम पर रखा गया है। उन सांपों के नाम भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जैसे कि घातक, वासुकी, शेषनाग, ईटीसी ईटीसी। अब आज मैं आपको कालसर्प दोष क्या है, कैसे रिजल्ट डालता है, इसके बारे में ना बताकर उसका उपाय बताऊंगा, जो कि आने वाली Naag Panchami में आप कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आखिर ये Naag Panchami होती क्या है, इसका महत्व क्या है और आप इस दिन पूजा विधि विधान से कैसे कर सकते हैं, अपनी लाइफ में चल रही प्रॉब्लम से वो क्या खास उपाय हैं जिनसे कि आप छुटकारा पा सकते हैं। तो अगर आप वीडियो में पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाने का ये बिल्कुल शुभ मुहूर्त है। मैं यहाँ पर आपको डिटेल में remedies बताऊंगा और बहुत खास उपाय भी बताऊंगा। देखिए, हिंदू धर्मों में सर्पों को पौराणिक काल से ही देवता के रूप में पूजा जाता है, इसलिए Naag Panchami के दिन नाग पूजन का महत्व है। माना जाता है कि Naag Panchami के दिन नागों की पूजा करने से व्यक्ति को सांप के डसने का भी डर नहीं रहता। इस दिन सांपों को दूध पिलाने या दूध से स्नान कराने से, उनका पूजन करने से बहुत पुण्य भी मिलता है। इस दिन घर में मेन गेट में नाग चित्र बनाने की भी परंपरा है। मान्यता है कि इससे घर नाग देवता की कृपा से रक्षित हो जाता है। इसका जिक्र विष्णु पुराण में होता है। कहा जाता है कि शेष नाग के सहस्र यानी कि हजारों फन होते हैं, जिसपे पूरी पृथ्वी का भार है, और भगवान विष्णु इन्हीं शेषनाग की शेष शैया पर क्षीर सागर में विश्राम भी करते हैं। वहीं श्री कृष्ण जन्म पर भी नाग देवता की सहायता से वसुदेव जी ने यमुना पार करके वृंदावन पहुंचे थे। इसके अलावा समुद्र मंथन के समय भी देवताओं की मदद के लिए वासुकी आगे आए थे। तो ये हमारी परंपरा, पौराणिक परंपरा, जिससे पता चलता है कि सांप हमेशा से इंसानों या देवताओं की सहायता करते आए। लेकिन अगर हम इसको साइंटिफिकली रीजन से देखें तो एक्चुअली में रेनी सीजन में जब सांपों के बिल में पानी भर जाता है तो वो बाहर निकलने लगते हैं, तो उन्हें मारा ना जाए जब बल्कि उनको सेफ रखा जाए या फिर किसी सेफ प्लेस पे छोड़ दिया जाए। इसलिए हम ये पर्व अपने धर्म में मनाते चले आए। Naag Panchami का महत्व इसलिए सबसे ज्यादा है। हमारे सभी रिलीजन या फिर जितनी भी बातें आप नानी दादियों से सुनते हैं ना, उन सब के पीछे कोई ना कोई लॉजिक जरूर छुपा होता है। ज्योतिष की अगर बात करें तो ज्योतिष शास्त्र में काल सर्प दोष को कई आसान उपाय भी बताए गए हैं, काल सर्प की पूजा भी बताई गई है, जिसमें आप में से कई लोग उज्जैन में या फिर त्र्यंबकेश्वर में काल सर्प की पूजा भी करते होंगे। आज मैं आपको इनसे भी बढ़कर कोई अच्छे उपाय बता रहा हूं, तो आप नोट पेन ले लीजिए, उनको लिख लीजिए। आपको मोर पंख वाला मुकुट धारण किए आपको भगवान श्री कृष्ण की एक प्रतिमा Naag Panchami के दिन अपने घर में स्थापित करनी है, उनकी पूजा अर्चना करनी है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः या ओम नमो भगवते कृष्णाय नमः मंत्र का जाप करना है। ये काम आपको आने वाली Naag Panchami में ही करना है। अगर आप ये कर ले जाते हैं तो आपको काल सर्प दोष से बहुत ज्यादा शांति मिल जाएगी। एक और खास उपाय आपको बताता हूं, ये थोड़ा सा कठिन है पर ये बहुत लाभकारी है। अगर काल सर्प दोष की वजह से आपकी जॉब, आपके प्रोफेशन में कोई प्रॉब्लम आती है तो आपके आपको पलाश के कुछ फूल लेने, तीन या पांच, उसको गोमूत्र में भिगो लीजिएगा, उसके बाद उसको धूप में सुखा लीजिएगा। सुखाने के बाद आपको इसका चूर्ण बनाना है। इसको किसी भी चंदन के साथ मिक्स करके शिवलिंग पर त्रिपुंड करना है। अब ये शिवलिंग आपके घर में भी हो सकता है, छोटा वाला, बड़े शिवलिंग तो घर में रखते नहीं है, या फिर आप किसी मंदिर में जाकर भी ये कार्य कर सकते हैं। ऐसा आपको Naag Panchami में शुरू कर कर इक्कीस दिनों तक लगातार करना है। इसमें आपको अपने प्रोफेशनल लाइफ में काफी राहत मिलेगी। तीसरा उपाय, काम में अगर रुकावट आ रही है, आप कुछ भी करने जाते हैं तो बिना बाधा के आपका काम एक बार में तो बनना ही नहीं है, ऐसी अगर समस्या है काल सर्प दोष की वजह से तो ये उपाय आप जरूर करेंगे। इसमें आपको क्या करना है कि शिवलिंग पर रोज या फिर मंडे मंडे मीठे दूध में थोड़ी सी भांग डालकर भगवान शंकर को आपको ये दूध अर्पित करना है और महामृत्युंजय मंत्र का पाठ करते रहना है। ये चीज भी आप Naag Panchami में शुरू करेंगे और सोमवार सोमवार या फिर प्रतिदिन कर सकते हैं। इक्कीस दिनों तक आपको ये लगातार करना है, रिजल्ट इमीडिएट मिलेंगे और आपको इस चीज का आभास भी हो जाएगा। अब मैंने काल सर्प दोष के बारे में आपको बताया, मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आपको भेजा और थोड़े उपाय भी बताए, लेकिन अभी भी अगर आपको कंफ्यूजन है कि मेरे ऊपर काल सर्प दोष है भी या नहीं, या फिर इनमें से कौन सा, बारह तरह के इनमें से कौन सा काल सर्प दोष मेरे पास है, तो आई बटन में लिंक है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, यहां जाकर आप अपनी कुंडली बनवा सकते हैं जिसमें लिखित तौर पे सारे उपाय भी आ जाएंगे और आपके ऊपर कौन सा काल सर्प दोष है, क्योंकि हर काल सर्प दोष अलग अलग तरह से इंसान को परेशान करता है, वो भी आप भली भांति जान पाएंगे। चलिए अब बात करते हैं इस साल Naag Panchami की पूजा की।
शुभ मुहूर्त जो है वो 21 तारीख को सुबह पांच बजकर तिरपन मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर तीस मिनट तक का है। 21 अगस्त को नाग देवता की पूजा के लिए आपको ढाई घंटे से भी ज्यादा का समय मिल रहा है, तो इस मुहूर्त का सदुपयोग आपको करना है। पूजा विधि और मुहूर्त से रिलेटेड बाकी सारी आवश्यक जानकारियां भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिखवा दी है, उनको भी आप पढ़ सकते हैं, इस वीडियो को सेव भी कर सकते हैं और जो भी Naag Panchami पूजा करते हैं आपके घर परिवार में उनके साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो ये बात हो गई Naag Panchami के त्यौहार की, लेकिन इसी महीने एक और प्यारा त्यौहार आने वाला है, भाई बहनों का सबसे फेवरेट त्यौहार यानी कि रक्षाबंधन। इस रक्षाबंधन में भी भद्रा काल का ग्रहण लगने वाला है, तो उस पर भी मैं एक डिटेल वीडियो आपके लिए लेकर आने वाला हूं। इस वीडियो का टारगेट रखते हैं 10,500 लाइक्स का, तो जल्दी जाइए इस वीडियो को लाइक करिए और रक्षाबंधन वाले हमारे वीडियो का इंतजार करिए। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।